नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राम राम मेरे प्यारे दोस्तों। एक बार फिर आपके अपने चैनल ratlam namli mandi bhav में आपका स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप लोग सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छा हूं। दोस्तों आज 1 नवंबर 2023 दिन बुधवार और समय हुआ है शाम 6 बजे का। हम फिर पहुंचे हैं रतलाम प्याज मंडी में। जी हाँ दोस्तों, रतलाम प्याज मंडी में एक बार फिर, ताकि आपको आवक की जानकारी दे सकें क्या स्थिति शाम 6 बजे तक रतलाम प्याज मंडी में बनी हुई है। आप ये सीधी तस्वीरें जो हैं वो शाम 6 बजे की देख रहे हैं रतलाम प्याज मंडी की। जी हाँ दोस्तों, आज जैसा कि 400 के करीब वाहन रतलाम प्याज मंडी में नीलामी के लिए आज के दिन आए थे। दोस्तों साढ़े तीन सौ, चार सौ के करीब ही वाहन हो गए थे, वो तो आते जा रहे थे, लगभग 400 के करीब वाहन हो गए थे। और जो है भाव समान ही मान के चलिए आप, आज कोई गिरावट तो देखने को नहीं मिली, समान ही भाव बने हुए थे। अब दोस्तों अभी जो स्थिति बनी हुई है ये दोस्तों आप देख सकते हैं, सीधी तस्वीरें, तीन लाइनें जो हैं वो पीछे की लगभग लगभग कंप्लीट हो चुकी है और सामने वाली पट्टी में भी वाहन लग चुके हैं। आप ये मान के चल सकते हैं कि रोज़ के मुकाबले दोस्तों जो 150 के करीब वाहन रहते थे, जैसे कल 150 के करीब वाहन थे, तो आज ये वाहनों की संख्या दोस्तों 200 से भी ऊपर निकल चुकी है अभी शाम 6 बजे तक। जी हाँ दोस्तों, 200 से के करीब आप मान के चल सकते हैं, लेकिन 200 से ऊपर वाहन जो हैं वो अभी 6 बजे तक रतलाम प्याज मंडी में पहुंच चुके हैं। अच्छी खासी आवक दोस्तों अभी तक रतलाम प्याज मंडी में हो चुकी है, मतलब 200 के करीब वाहन जो हैं वो शाम 6 बजे तक रतलाम प्याज मंडी में पहुंच चुके हैं और धीरे-धीरे वाहन जो हैं वो रतलाम प्याज मंडी की तरफ आ रहे हैं। अब दोस्तों इससे तो यही अंदाज़ा लग रहा है कि कल भी जो है अच्छी खासी आवक रहेगी। मेरे हिसाब से वही 400 के करीब वाहन जो हैं वो रतलाम प्याज मंडी में होना चाहिए। अब अंदाज़ा है दोस्तों, अब ये तो कल ही पता चलेगा कि क्या स्थिति बनती है। तो अभी हाल फिलहाल में तो दोस्तों 200 के करीब वाहन जो हैं वो रतलाम प्याज मंडी में हो चुके हैं और धीरे-धीरे वाहन जो हैं वो आ भी रहे हैं मंडी के अंदर। अब दोस्तों अपन अगर भाव की बात करें तो कल क्या भाव खुल सकता है दोस्तों, तो अब कुछ कह नहीं सकते। बस ये है कि अगर, अगर आवक कम रही तो भाव समान ही बने रहेंगे। अगर आवक थोड़ी सी भी ज़्यादा और होती है तो आप ये मान के चलिए कि थोड़ा सा और डाउन देखने को मिल सकता है। अब मंडी ये जो है दोस्तों सिर्फ 9 तारीख तक ही चलेगी, हम पहले ही कह चुके हैं आपको 9 तारीख तक चलेगी। इसमें भी एक संडे की छुट्टी आ रही है, उसके अलावा कोई छुट्टी नहीं है अभी हाल फिलहाल। तो 9 तारीख तक मंडी चलेगी, उसके बाद जो है वो सीधे बीस तारीख के दिन या 19 तारीख के दिन मंडी चालू होगी। 10 दिन का सीधा अवकाश है दोस्तों 10 तारीख से। जी हाँ दोस्तों, 10 तारीख से सीधा अवकाश है मंडियों में, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों। 8-9 तारीख तक मंडी, 9 तारीख तक जो है वो मंडी चलेगी, उसके बाद सीधा 10 दिन का अवकाश है मंडियों में। अभी तक मंडी प्रशासन की तरफ से ऐसा कोई फैसला या ऐलान नहीं हुआ है दोस्तों, लेकिन जहाँ तक हमें जानकारी मिली है वो जानकारी यही मिली है कि 10 तारीख से जो है वो मंडियाँ बंद रहेंगी। तो दोस्तों ये स्थिति थी, आवक अच्छी खासी 200 के करीब वाहन रतलाम प्याज मंडी में शाम 6 बजे तक। तो चैनल को लाइक करिएगा दोस्तों, शेयर करिएगा, Subscribe करिएगा। धन्यवाद।